Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम पढ़ेंगे हमारी Indian constitution के रिट्स के बारे में। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि रिट का मतलब क्या होता है। रिट का मतलब होता है एक तरह की रेमेडी, और इसके कितने टाइप्स होते हैं? फाइव टाइप्स होते हैं हमारे रिट्स के: habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari and quo warranto. ये एक लेटिन टर्म्स है हमारी। तो आइए जानते हैं इसका फर्स्ट, फर्स्ट टाइप के बारे में, हैबियस कॉर्पस। इस हैबियस कॉर्पस का मतलब होता है टू हैव अ बॉडी। ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला वर्ड है और सबसे ज़्यादा पावरफुल और सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला रिट है। देखिए, अगर कोई पर्सन है जिसे स्टेट इलीगली डिटेन कर लेती है तो पर्सन खुद या उसके रिलेटिव या फिर उसके कोई भी friend writ of habeas corpus का यूज़ कर सकता है। और अगर इस केस में तो जब भी आप ये रिट यूज़ करते हैं तो supreme court high court state से पूछती है कि किस बेसिस पे इस पर्सन को डिटेन किया गया है, और अगर उन्हें वो वजह अनरीजनेबल लगती है उस पर्सन का डिटेंशन ख़त्म हो जाता है और उसे इमीडिएटली रिलीज किया जाता है। तो आइए इसे, इस हैबियस कॉर्पस को हम एक केस लॉ की हेल्प से समझते हैं तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। रू-, इसका केस लॉ है Rudul Sah versus state of Bihar. इस केस में क्या हुआ था कि एक पर्सन जो है वो ऑलरेडी अपनी चौदह साल की सज़ा जो है वो पूरी कर चुका था। उसे, अ, इट मीन्स उसको जो है चौदह साल के लिए एक्स्ट्रा जेल में रखा गया था और बाद में इस केस में हैबियस कॉर्पस रिट का यूज़ की, की, किया गया और इस, इस इंसान को छोड़ दिया गया था। तो इसी तरह हैबियस कॉर्पस उस पर्सन के रिलीज के लिए यूज़ किया जाता है जिसे इलीगल डिटेन कर लिया, इलीगली डिटेन कर लिया गया हो, तो उस केस में हैबियस कॉर्पस का यूज़ किया जाता है। तो आइए थर्ड टाइप देखते हैं, वो है मैंडमस। इसका मतलब होता है ये तरह एक तरह का कमांड होता है जो, जो constitutional, statutory, non statutory, author, universities किसी पे भी यूज़ कर सकते हैं हम इस मैंडमस को, मतलब, अ, वो कर सकते हैं। उन्हें अपनी पब्लिक ड्यूटी परफॉर्म करने के लिए कह सकते हैं। एक केस लॉ देखते हैं, इसको आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। Gujarat state financial corporation versus state, uh, Lotus hotel.
इस केस में क्या हुआ कि जो फाइनेंशियल कॉरपोरेशन है उसने लोटस होटल के साथ एग्रीमेंट किया था और ये कहा था कि हम फंड्स रिलीज़ करेंगे कि आप अपनी कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो आ, कर सकें। बाद में इन्होंने फंड्स रिलीज़ करने से मना कर दिया। तो लोटस होटल वाले जो हैं वो पहुँच गए गुजरात हाई कोर्ट में और गुजरात हाई कोर्ट ने आ, क्या कहा, रिट ऑफ मैंडमस इशू कर लो आप और रिट ऑफ मैंडमस का यूज़ कर लो। इससे क्योंकि उन्होंने वहाँ पर इस अथॉरिटी को पब्लिक ड्यूटी इसने वादा किया था, ये एक पब्लिक ड्यूटी है, यहाँ पर इसने वादा किया था, वो वो इसे परफॉर्म करना ही पड़ेगा। इस रिट को अप्लाई करने के लिए कंडीशन भी है, वो क्या कंडीशन है, there should be a public duty. तो अब थर्ड देखते हैं, थर्ड रिट क्या है, सर्शियोरारी। इसका मतलब क्या होता है, to be certified through Supreme Court, writ के थ्रू, इस रिट के थ्रू सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, लोअर कोर्ट का कोई भी कमांड, लोअर कोर्ट को कोई भी कमांड दे सकती है कि वो अपने सभी रिट्स को सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को सबमिट करे रिव्यू के लिए। इस रिव्यू इस रिव्यू में ये देखा जाता है कि लोअर कोर्ट के जजमेंट्स इलीगल तो नहीं हैं, और अगर इनके जजमेंट्स इलीगल पाए जाते हैं तो उसे ख़त्म कर दिया जाता है। बाद में उनके जजमेंट्स की कोई भी मान्यता नहीं बचती है, मीन्स वैलिडिटी नहीं बचती है उनके जजमेंट्स की। तो आइए फोर्थ रिट देखते हैं वो क्या है। फोर्थ रिट है प्रोहिबिटेशन। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि जो प्रोहिबिटेशन और सर्शियोरारी है ये बहुत ही कम, इन दोनों के बीच जो है बहुत कम डिफरेंस होता है। तो आपने आपके आपने एक स्टेटमेंट तो सुनी होगी, prevention is prevention is better than cure. जो जैसे तो जैसे प्रिवेंशन और क्योर में डिफरेंस है, ठीक उसी तरह प्रोहिबिटेशन और सर्शियोरारी में डिफरेंस है, बहुत कम डिफरेंस है इन दोनों में। एक सिंपल सी ट्रिक है इसको याद करने की, जैसे प्रिवेंशन बनता है पी से, उसी तरह प्रोहिबिटेशन, और सी से क्योर है तो सर्शियोरारी बन गया उससे। तो ये है, आप इसको याद कर सकते हैं, prevention is better than cure. तो जैसे हमने पहले ये समझा है कि कोई जजमेंट अनाउंस हो गया है और वो जजमेंट इलीगल है, तो उसे ख़त्म करवाने के लिए, उस गलती को क्योर करने के लिए, मीन्स उस गलती को हम हील करने के लिए रिट ऑफ सर्शियोरारी का यूज़ कर सकते हैं। पर अगर जजमेंट अनाउंस करने से पहले ही गलती होने से रोक देना चाहते हो तो रिट ऑफ प्रोहिबिटेशन का यूज़ किया जाएगा, वहाँ पर आप कर सकते हो।
तो रिट ऑफ फॉरबिड कब यूज़ करेंगे, रिट ऑफ फॉरबिड का कब यूज़ करेंगे? रिट ऑफ फॉरबिड का यूज़ करेंगे जब लोअर कोर्ट ने अपने जजमेंट्स अनाउंस ना किए हों और अगर वो जजमेंट्स सुना देते हैं और वो इलीगल हों तो सर्शियोरारी का यूज़ करते हैं। तो लास्ट जो अब रिट बची है वो है को वारंटो। तो आइए देखते हैं ये क्या कहता है। इसका मतलब ये होता है कि अगर आपको किसी भी पब्लिक ऑफिस, ऑफिसर से ये पूछना है कि अपने वो ऑफिस, आपने वो किस ऑफिस किस अथॉरिटी से अज्यूम किया है, तो आप रिट ऑफ को वारंटो का यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपली, सिंपल सा मीनिंग ये है को वारंटो का कि अगर आपको किसी भी पब्लिक ऑफिसर से ये पूछना है कि आपने वो ऑफिस किस अथॉरिटी से अज्यूम किया है, तो आप रिट ऑफ को वारंटो का यूज़ कर सकते हैं। तो ये थे हमारे फाइव रिट्स। होप सो आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। Thank you for watching this video.